भारत और चीन के बीच सीमा पर लगातार होते तनावपूर्ण हालात के बीच राफेल विमान भारतीय वायुसेना में शामिल हो गए हैं। और इसके बाद Laddakh में भारत को आंख दिखा रहे चीन को जहां बड़ा झटका लगा है, तो वहीं पाकिस्तान की भी टेंशन बढ़ गई है। इस घबराहट का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान ने राफेल से मुकाबले के लिए अपने भरोसेमंद दोस्त चीन से आधुनिक फाइटर जेट और मिसाइल देने के लिए कहा है। वहीं दूसरी ओर राफेल के वायुसेना में शामिल होने वाली सेरेमनी में शामिल होने के लिए फ्रांस की रक्षा मंत्री पार्ली अपने 80 सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल के साथ अंबाला एयरबेस पहुंची। फ्रांस की रक्षा मंत्री फ्लोरेंस पार्ली ने कहा कि फ्रांस संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की उम्मीदवारी का समर्थन करता है। इन दोनों कदमों को चीन और पाकिस्तान के लिए एक बड़े संदेश के रूप में देखा जा रहा है। फ्रांस से भारत को मिले राफेल को लेकर पाकिस्तान और चीन की चिंताएं इसलिए भी है क्योंकि राफेल का पहला स्क्वाड्रन अंबाला एयरबेस से संचालित होगा, क्योंकि यहां से पाकिस्तान और चीन पर कुछ ही क्षणों में मार की जा सकती है। यहां से पाकिस्तान की दूरी करीब 300 किलोमीटर और चीन की करीब 450 किलोमीटर है। कार्यक्रम के दौरान रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने भी चीन पर दो टूक जवाब देते हुए कहा कि सीमा पर हाल ही में हुई दुर्भाग्यपूर्ण घटना के दौरान एलएसी के पास भारतीय वायुसेना ने जिस तेजी और सूझबूझ से कार्रवाई की, वो भारतीय जवानों की प्रतिबद्धता को दिखाता है।
अपनी मल्टी रोल कैपेबिलिटीज के साथ या दुश्मनों के खिलाफ अचूक कार्रवाई करने में भी पूरी तरह से सक्षम है। मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि हमारी एयरफोर्स ने Rafale इंडक्शन के साथ जो कैपेबिलिटीज और टेक्नोलॉजिकल एज एक्वायर की है, वे Indian Air Force की कैपेबिलिटीज को रिवोल्यूशनाइज करेंगी। साथियों, आज इनका इंडक्शन पूरी दुनिया, खासकर हमारी संप्रभुता की ओर उठी निगाहों के लिए एक बड़ा और कड़ा संदेश है।
आपको बता दें कि राफेल ऐसा एयरक्राफ्ट है जो एक ही उड़ान में कई मिशन को अंजाम दे सकता है। इसमें मेटेओर मिसाइल लगी है जो 150 किलोमीटर तक हवा से हवा में मार करने वाली दुनिया की घातक मिसाइलों में से एक है। इसमें स्कैल्प मिसाइल भी लगी है। 300 किलोमीटर तक दुश्मन के घर में घुसकर मार करने में सक्षम भी है। वहीं अब पाकिस्तान की झटपटाहट भी दिखाई दे रही है।
क्योंकि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने चीन से 30 की संख्या में J ten C E fighter jet और आधुनिक एयर टू एयर मिसाइल की मांग की है। अत्याधुनिक राफेल दोनों ही पड़ोसी देशों की वायुसेना को कड़ी टक्कर देने में सक्षम है। Bureau report, The Fact India.